दोस्तों, Indigo एयरलाइंस में काफ़ी सारी पोस्ट पर और काफ़ी सारी लोकेशन पर कई सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ निकली है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Indigo एयरलाइंस काफ़ी बड़ी एयरलाइंस है और यहाँ पर रेगुलर बेसिस पर कई सारी जॉब opportunity आती ही रहती हैं। तो यहाँ पर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर फिर से कई सारी जॉब opportunity आ चुकी है, जिनमें मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और आज की इस वीडियो में मैं अंकिता आपको दूंगी पूरी जानकारी कि किस तरीके से आप इन जॉब opportunity में अप्लाई कर सकते हैं, क्या ELIGIBILITY क्राइटेरिया है, क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, कितनी यहाँ पर आपको सैलरी दी जा रही है, किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, सारी जानकारी आपको मिलने वाली है आज की इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे कहना चाहूँगी, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए एंड बेल आइकन को भी दबा दीजिए। सो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सो दोस्तों, आप मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर चेकआउट कर सकते हैं, मैंने आप सभी के सामने ओपन अप की है Indigo की ऑफिशियल वेबसाइट गाइस, और यहाँ पर कई सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आपको देखने को मिल जाएगी। डायरेक्ट हायरिंग भी है, डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यूज़ भी है, प्लस कुछ ऐसी वैकेंसीज भी हैं जो कि इनके कॉर्पोरेट डिपार्टमेंट में प्लस इनके ग्राउंड स्टाफ के लिए निकली है। दोस्तों, जब भी मैं कभी फ़्लाइट से ट्रैवल करती हूँ ना, मैं हमेशा लोगों से पूछती हूँ कि आपको ये जॉब opportunity कैसे मिली। काफ़ी सारी वीडियो रिकॉर्ड हो जाती है बट काफ़ी सारी चीज़ें मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाती। Indigo की एक और सब्सिडी है, Indigo की एक और यूँ कहे एक और कंपनी है जिसका नाम है एजाइल। एजाइल Indigo के लिए काफ़ी सारे ग्राउंड स्टाफ को हायर करती है और इसके बारे में ऑनलाइन इन्फॉर्मेशन ज़्यादा नहीं है, बट आप कभी भी जब अप्लाई करेंगे इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से तो आपको एजाइल में भी नौकरी मिल सकती है। साथ ही साथ एजाइल काफ़ी सारे वॉक इन इंटरव्यू भी कंडक्ट कराता है, जिसकी नोटिफिकेशन आपको न्यूज़पेपर में या फिर किसी के कॉन्टैक्ट के थ्रू या फिर डायरेक्टली एजाइल कंपनी जो कि एयरपोर्ट के पास है, किसी भी डोमेस्टिक एयरपोर्ट पर आप जाएंगे। मैंने लखनऊ में भी पता किया, मैंने नागपुर में भी पता किया, मैंने दिल्ली में भी पता किया, मुंबई में भी पता किया, इन चारों जगहों पर मैंने पता किया। मुझे पता चला कि एजाइल जो कंपनी है ये Indigo की ही कंपनी है और इसका ऑफिस जो है हर एक एयरपोर्ट के पास होता है। तो आप वहाँ पर जा कर के भी ग्राउंड स्टाफ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ग्राउंड स्टाफ जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है ना, जो ड्यूटीज़ ये लोग करते हैं वो स्टाफ के लिए आप डायरेक्टली वहाँ पर जा कर के भी पता कर सकते हैं। बाकी इन्फॉर्मेशन जैसे ही मुझे कोई कॉन्टैक्ट नंबर या मेल आईडी मिलती है मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। लेकिन अभी हम बात करेंगे उन opportunity की जो कि आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर दिखाई दे रही है। मैं आपको बता दूं कि दोस्तों, कहीं हायरिंग निकले या ना निकले, लेकिन Indigo में हमेशा आपको हायरिंग्स दिखाई देगी, क्योंकि Indigo जो है मैं कह सकती हूँ कि डोमेस्टिक एयरलाइंस में सबसे बड़ी एयरलाइंस है। कभी भी आप देखना, कभी भी आप एयरपोर्ट पे जाओगे, सबसे ज़्यादा आपको फ़्लाइट Indigo की ही दिखाई देगी और सबसे ज़्यादा एम्प्लॉय आपको Indigo के ही दिखाई देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हायरिंग इवेंट्स चल रहे हैं जो कि केबिन क्रू के लिए है। केबिन क्रू मतलब एयर होस्टेस के लिए है। कुछ जगह पर मेल कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं और काफ़ी सारी जगह पर फीमेल की ही रिक्वायरमेंट है। एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगी दोस्तों, Indigo एयरलाइंस में हमेशा कैबिन क्रू के लिए इवेंट्स निकलते ही हर महीने निकलते हैं। हर महीने आपको यहाँ पर कैबिन क्रू के लिए जो है हायरिंग इवेंट्स तो दिखाई देंगे ही देंगे। तो इस मंथ जो इवेंट जो है चल रहे हैं ये काफ़ी सारी लोकेशन पे हैं। आप देख सकते हैं कि कई सारी लोकेशंस पर ये हायरिंग इवेंट्स चल रहे हैं। जयपुर, कोलकाता, अम्बाला, गुड़गांव, विशाखापट्टनम, दिल्ली, साथ ही साथ अहमदाबाद, पौंडीचेरी, इसके अलावा बगदोरा, लखनऊ, मुंबई, चेन्नई, काफ़ी सारे लोकेशन में, लगभग सभी लोकेशन पर, India की काफ़ी सारी लोकेशंस पर जहाँ पर एयरपोर्ट्स हैं उन सभी जगहों पर लगभग जो है यहाँ पर हायरिंग इवेंट्स निकले हैं। यहाँ देख सकते हैं देहरादून, बेंगलोर, जयपुर में भी, पुणे में भी ये हायरिंग इवेंट्स चल रहे हैं। आप देख सकते हैं 9 दिसंबर से लेकर के लगातार आपके 30 दिसंबर तक यहाँ पर हायरिंग इवेंट्स चल रहे हैं। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इन हायरिंग इवेंट्स में कुछ लोकेशन पर तो मेल कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोकेशन में ना फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकती हैं। फीमेल कैंडिडेट को ही ये opportunity मिलती है Indigo एयरलाइंस में। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि इस वैकेंसी में बहुत ही मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड रहती है। सिर्फ अगर आप 12th पास हैं आप अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 27 साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए और साथ ही आपकी हाइट जो है ये 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए और आपका वेट जो है बॉडी के प्रोपोर्शनेट बीएमआई में होना चाहिए। मैं आपको बता दूं कि हाइट सिर्फ इतनी रिक्वायर्ड रहती है कि जो सामान रहता है ना, आप देखेंगे किसी भी एयर बस में या किसी भी फ्लाइट में आप जाएंगे तो आप बस सामान रख सकें, ऊपर जो सामान रखते हैं ना फ्लाइट में, बस वहाँ पर सामान रख सके इतनी ही हाइट रिक्वायर्ड रहती है। इसीलिए हाइट जो है मिनिमम रिक्वायर्ड रहती है। और Indigo की जो एयर बस रहती है ये काफ़ी छोटी रहती है, तो इसलिए यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 155 सेंटीमीटर हाइट मांगी जाती है। आप इजीली पहुँच सकते हैं, सामान उतार सकते हैं, सामान चढ़ा सकते हैं पैसेंजर का, तो बस इतनी ही हाइट की रिक्वायरमेंट रहती है। आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, हिंदी, इंग्लिश या आपकी लोकल लैंग्वेज में, साथ ही साथ आपकी पर्सनैलिटी अच्छी होनी चाहिए। तो दोस्तों अलग-अलग लोकेशन पर अलग-अलग जगह पर यहाँ पर हायरिंग इवेंट्स अलग-अलग डेट पर चल रहे हैं। आप देख सकते हैं जैसे कि ये वाला इवेंट है, ये आपका जो चल रहा है ये मुंबई के लिए है। होटल मिराडोर में ये हायरिंग इवेंट होगा 29 दिसंबर 2022 को। एड्रेस यहाँ पर दिया है। पहले आपको अप्लाई इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से करना होगा, उसके बाद ही आपको इंटरव्यू में अपीयर होना पड़ेगा। तो गाइज अप्लाई कैसे करते हैं वीडियो के अंत में बताऊंगी। काफ़ी सारी वीडियो मैं लेकर के ऑलरेडी आ चुकी हूँ जिसमें मैंने आपको ए टू जेड बताया है किस तरीके से आपको अप्लाई करना है। अब बात करते हैं उन जॉब अपॉर्चुनिटी की जो कि काफ़ी सारी लोकेशंस पर निकली है और मेल कैंडिडेट के लिए भी है, फीमेल कैंडिडेट के लिए भी है, जिनमें आप डायरेक्टली इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी सारी इंजीनियरिंग पोस्ट खाली है जो कि अलग-अलग लोकेशन की है। असिस्टेंट टेक्निकल ऑफिसर की वैकेंसी है जिसमें 2 से 3 साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है।
इनवॉइस प्रोसेसिंग की वैकेंसी है जिसमें ज़ीरो ईयर्स का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। टेक्नीशियन की वैकेंसी है जिसमें दो से चार साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। मैनेजर पीएलएम की वैकेंसी है, सीनियर मैनेजर की वैकेंसी है। कई सारी ओपनिंग्स यहाँ पर आपको दे, देखने को मिलेगी जो कि जो कि इंजीनियरिंग लाइन की है। इन केस अगर आप इंजीनियरिंग की नहीं और किसी कैटेगरी में जॉब देख रहे हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आप यहाँ से फिल्टर लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं in flight services, cargo, HR, flight safety, commercial में भी जॉब वैकेंसीज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी जो कि अलग अलग लोकेशन की है। आप देख सकते हैं यहाँ पर नर्स की भी वैकेंसी निकली है, एग्जीक्यूटिव नर्स की वैकेंसी निकली है बिहार लोकेशन की, आ, साथ ही साथ आपकी कोलकाता लोकेशन की, अहमदाबाद, अमृतसर लोकेशन की, दुर्गपुर लोकेशन की, हैदराबाद लोकेशन की। आप देख सकते हैं काफ़ी सारी वैकेंसीज यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आप इसी तरीके से अपनी प्रोफाइल का फिल्टर लगा सकते हैं जिसमें आप एक्सपीरियंस्ड हैं या जिसमें आप एक्सपीरियंस नहीं है, जिसमें आप अपना करियर बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे मैं यहाँ पर फिल्टर लगा देती हूँ airport operation and customer service. जैसे ही मैंने यहाँ पर फिल्टर लगाया, आपको यहाँ पर सभी वैकेंसी जो कि सिक्योरिटी कस्टमर सर्विसेज में आई हैं, रैंप में आई हैं, वो सारी की सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर दिख जाएंगी। आप चेकआउट कर सकते हैं क्या वहाँ पर अभी भी हायरिंग चल रही हैं। अगर चल रही हैं तो वहाँ पर आप अप्लाई कर दीजिए, नहीं चल रही तो बहुत सारी जो अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर रिसेंटली आई है आप उनमें ट्राई कीजिए और वहाँ पर अप्लाई कीजिए। तो गाइज़ आप यहाँ से इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से फुल टाइम कॉन्टैक्ट बेसिस काफ़ी सारी जॉब अपॉर्चुनिटी काफ़ी सारी लोकेशन में अप्लाई कर सकते हैं। थर्टी फोर प्लस लोकेशन पर ये वैकेंसी है। हर जगह की लोकेशन की वैकेंसी आपको Indigo एयरलाइंस में यहाँ से इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही दिखाई दी जाएगी। बाकी मैंने आपको बताया कि एक कंपनी और है Indigo की जिसका नाम है एजाइल, जिसके लिए आप डायरेक्टली एयरपोर्ट पर जा कर के पता कर सकते हैं और वहाँ पर रेगुलर बेसिस पर हायरिंग इवेंट्स चलते ही चलते हैं, लेकिन रेफरेंस मांगा जाता है। किसी को अगर आप जानते हैं तो उनके थ्रू आप जा सकते हैं, वहाँ पर रेफरेंस की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। और डायरेक्ट हायरिंग के लिए जिसमें किसी की रेफरेंस की ज़रूरत नहीं पड़ती उसके लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि आपको यहाँ पर अप्लाई कैसे करना है। मैं आपको बता दूं कि मैं बहुत सारी वीडियोस आप सभी के लिए ऑलरेडी लेकर के आ चुकी हूँ अपने चैनल पर, जहाँ पर मैंने आपको बताया है कि आपको ए टू जेड इसका फॉर्म कैसे भरना है। तो वो वीडियो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देती हूँ, आप उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं। बाकी आपको मैं शॉर्ट में यहाँ पर बता देती हूँ कि किस तरीके से आप इस जॉब वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, अपनी मनचाही नौकरी पर Click करना है। जैसे ही आप Click करेंगे यहाँ पर log in to apply now का बटन आएगा, इस पर आपको Click करना है। अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है। अगर आप फर्स्ट टाइम यहाँ पर आए हैं तो आपको साइन अप करना है। साइन अप करते ही यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है। I am not a robot पर Click करके यहाँ पर साइन अप करना है।
इसके बाद आपके पास ना इस तरीके का एक फॉर्म आएगा, आपको इस फॉर्म को भरना है। किस तरीके से भर सकते हैं उसके लिए मैंने एक डिटेल वीडियो बनाई है, उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देती हूँ। मैंने आपको Step by Step बताया है कि कैसे आपको अप्लाई करना है, कैसे आपको रिज्यूमे बनाना है, तो आप उस वीडियो को चेकआउट कर लीजिए, उसका लिंक भी मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो गाइज़ अगर फिर भी कोई आपको कोई दिक्कत आती है या परेशानी आती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं। मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much and bye bye.